सब तो पहला ना मानदा है जी स्पाउस वीजा दे विचे ओंग लो में अप्लिकेंट पहले अपना वीजा प्लाई करता सी का स्पाउस जानता सी का साल बाद लास्ट मंथ कैनड़ा हाई कमिशन डेली ने कांफरेंस की सब्सक्राइब करते हैं उन्हें किसी इंकरेज कर दें आप आते है जिदों स्पाउस वीजा पर गालों दिया सब तो पहला नमानदा है जी स्पाउस वीजा देविचे ओंग लो बनाओ थो लास्ट थोड़े मंस दे विचे कांड़ा स्पाउस वीजा दी आड कीती सी, वीजा भी दिखाए से के जे भीचे स्पाउस वीजा भी गृंट हुए और स्पाउस विद्विध केट अप्लिकेशं भी विजा गृंट हुए जो नवी अप्डेट जड़ी आई है में आप्लिकेंट पहले अपना वीजा अप्लाई करता सिखा साल बात क्या जानता सिखा कि छे मीने बात उसी अपने अप्लिकेशन स्टार्ट कर सकते हो कनेडियन गवर्मेंट काफी इंटेलिजेंट है उननों पता है कि जितों इन अपना पेरोल जिलानता सिखा क्यों ना इननों कमबाइन कीता जाए लास्ट मन्थ केनड़ा हाई कमिशन डेली ने एक कॉन्फरेंस कीती सिखी तो उनने क्या किसी इंकरेज कर देया है स्पाउस वीजा अप्लिकेशन जो कि होन रीसेंट अप्डेट अकर देखी जाए थे कनेडियन हाई कमिशन ने अमबैसी ने साफ साफ अपनी वेबसाइट तो उपर लिखिया है कि जे तुसी अपनी स्पाउस वीजा अप्लिकेशन लाइक अगर कोई फीमेल है ये ट्वल्थ कीती है बैचलर्जिर्ज अनलै डिपलोमा घीत है कोई भी क्वालिफीकेशन स्पाउस वीजा कठेंद षमक्लाई करते हूं पहले दिन तो कठी फाइल तुसी अप्लाई करते हो तो वीजा हासल सकते और as a embassy spouse visa application नो आसी consider करांगे और एदिया फाइल्स नो बहुत जल्दी process करांगे मनलब काट समेद विचे visa outcome वदिया देखनों मिले कि इस तो इलावा अगर कोई applicant ऐसे है कि main applicant पहला चल गया spouse इफाइल बाद चुलांदे हो और फाइल से होते हैं असी थूरा चा ज्यादा टाइम लांगे उन्नो लेट असी process करांगे सो जेड़े भी अप्लिकेंट ऐसे है अपने spouse नाल जाना चांदे है सो कठी फाइल लाओ उन तक Canadian embassy भी कहना शुरू करगी कि असी spouse वीजा कठी फाइल लगी नो बहुत जल्दी रिजल्ट दांगे सो जेड़े भी अप्लिकेंटे 12 कर चुके एक ग्राजुएटा या मास्टर जांगे छे ओवरोल बैंट देनाल spouse वीजा लवाना चांदे हो या फर अपने kids नों मी नाल अपलाई गराना चांदे हो ता हुने फोन चको ते कॉल करो बनमे एक सो कवार बनमे एक सो स्तार ते ओम ग्लोबल ते अपना कैनडा spouse वीजा ता सपना गरो सकात तनवार